हेलो स्टूडेंट, काफ़ी बच्चों के मेरे पास कमेंट आ रहे हैं और उनका ये कहना है कि 20 अक्टूबर को जो हियरिंग थी आ, उसमें क्या हुआ। 20 जो अक्टूबर को हियरिंग थी उसमें supreme Court से जवाब तलब करने के लिए बुलाया था CBSE को। आ, तो उसमें CBSE ने अपना पक्ष रखते हुए बोला है कि उसने इम्प्रूवमेंट और डिस्प्यूट सेटलमेंट का ऑप्शन दिया था बच्चों को। इम्प्रूवमेंट से अपने मार्क्स को बढ़ा सकते थे अगर वो सेटिस्फाई नहीं थे, और डिस्प्यूट का फॉर्म डाल सकते थे जिससे उनके मार्क्स बढ़ जाते और कंपार्टमेंट हट जाता। और उन्होंने ये भी बताया कि कई बच्चों ने ये अप्लाई भी किया है इम्प्रूवमेंट का और डिस्प्यूट का, जिससे बच्चों के नंबर बढ़े भी हैं और कंपार्टमेंट हटा भी है। और उससे पहले ये मैं बता दूं कि कई बच्चों ने, ट्वेंटी फोर स्टूडेंट थे, उसमें यूपी के थे बच्चे, बिहार के थे, राजस्थान राजस्थान के थे, जम्मू कश्मीर के थे। इन सब बच्चों ने मिला के supreme Court में पिटीशन को डाला था। और खानवेलकर और सीटी रवि, इन दोनों का जो बेंच थी उन्होंने सुनवाई किया था। और सुनवाई में CBSE ने supreme Court से रिक्वेस्ट की है कि सर आप जो बच्चे बार बार पीआईएल दाखिल कर रहे हैं तो उसकी उसके रिव्यू को एक्सेप्ट ना किया जाए, रिक्वेस्ट ऐसा किया है, क्योंकि हम लोगों ने जितना भी पहले थर्टी थर्टी फोर्टी का फार्मूला जो supreme Court ने दिया उसका पालन किया, और जैसा कि मैंने पहले बताया इम्प्रूवमेंट कंपा इम्प्रूवमेंट का और उसके बाद डिस्प्यूट का सारे ऑप्शन बच्चों को दिए और उसके बाद भी बच्चे सेटिस्फाई नहीं हो रहे हैं। ठीक है, तो जो 20 अक्टूबर का जो कंक्लूजन है, जो supreme Court में हियरिंग थी, उसका ओवरऑल कंक्लूजन यही है कि अभी तक कोई रिजल्ट निकला नहीं है। supreme Court ने अपना डिसीजन पेंडिंग में रखा है और मैं अपना अगर इस पे व्यू दूं तो मुझे नहीं लगता कि अब इस पे कोई फाइनल कंक्लूजन आएगा, क्योंकि CBSE के फेवर में ही ये हमें जो डिसीजन है वो जाता हुआ दिख रहा है। पहले भी ममता शर्मा जो थी मैम, एक और वकील थे, उन दोनों ने मिला के पिटीशन को डाला था, उससे भी कोई कंक्लूजन नहीं निकला। और CBSE ने ये रिक्वेस्ट तक कर दी है कि अब सर आगे जो इस बच्चे डालें उनके रिव्यू को एक्सेप्ट ना किया जाए, क्योंकि मैंने सारे ऑप्शन बच्चों को दे दिए हैं। ठीक है, तो अब जो अपने आगे का ऑप्शन है उस पर थोड़ा विचार करो सभी बच्चे। इम्प्रूवमेंट का ऑप्शन नेक्स्ट ईयर भी मिलेगा तो इम्प्रूवमेंट के ऑप्शन पे ट्राई करो। ठीक है, और ऐसा उम्मीद किया जा रहा है जिनका मार्कशीट अभी तक नहीं आया, दोनों में से जो बढ़े हुए नंबर है उनकी मार्कशीट मिलेगी। मार्कशीट का थोड़ा वेट करें, वैसे बहुत वेट किया है। रीजनल ऑफिस में जाएं और स्कूल में जाके बात करें, आगे कोई अपडेट आएगा वो हम लेके आएंगे। Okay, thank you.